कल मैं स्पेशली लाल मिर्च लेने के लिए मार्केट गई थी। हमेशा वो मिर्च इजीली मार्केट में मिल जाती है, लेकिन कल ही मुझे कहीं पे नहीं दिखी तो मैं ये ग्रीन कलर की मिर्च लेके आ गई। तो यहाँ पे मैं दो तरह की मिर्च लाई हूँ, जो डार्क ग्रीन है वो थोड़ी सी तीखी ज़्यादा है और जो ये पैरेट ग्रीन है वो थोड़ी सी कम तीखी है। हमारे घर में किसी को ज़्यादा तीखा पसंद है तो किसी को कम। तो आज मैं दोनों मिर्च मिक्स करके अचार बनाऊंगी तो सबकी रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएगी। तो यहाँ पे दोनों मिर्च मिला के मैंने 500 ग्राम जितनी मिर्च ली है और मिर्च के डंठल को कट कर लिया है। ये जो कम तीखी मिर्च है वो थोड़ी सी लंबी है तो उसे मैंने छः टुकड़ों में काट लिया है और ये जो दूसरी मिर्च है जो थोड़ी सी छोटी है तो उसे मैंने दो टुकड़ों में कट कर लिया है। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कट कर सकते हो। अगर आपको छोटी मिर्च चाहिए तो इससे भी छोटी काट सकते हो और अगर बड़ी मिर्च पसंद है तो इसे खाली इस तरह दो टुकड़ों में भी आप डिवाइड करके ले सकते हो। ये जो मिर्च का अचार मैं बना रही हूँ इसे हमारे गुजरात में आथेला मरचा बोलते हैं। ये टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगता है और इसे आप लंबे समय तक स्टोर करके भी रख सकते हो। तो ये देखिए सारे मिर्च को मैंने कट कर लिया है और अब मैं ले लूँगी एक झारा। झारा मीन्स के जिससे हम पूड़ियाँ वगैरह तलते हैं वो वाला ले लेना है। तो देखो इस तरह का झारा मेरे पास है तो ये मैंने ले लिया है। इससे हम सारे मिर्च को छान लेंगे। ऐसा करने से मिर्च के अंदर जो एक्स्ट्रा सीड्स है वो सब निकल जाएंगे और जो हमारा अचार है वो कम तीखा बनेगा। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप ऐसे ही मिर्च को ले सकते हो। और अब इसके अंदर मैंने डाला है एक चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और 10 मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। और अब मैंने ले ली है एक कढ़ाई। इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच जीरा, दो चम्मच सौंफ, आधा चम्मच अजवाइन, एक चम्मच मेथी दाना और दो चम्मच राई। तो इन सब मसालों को हम मीडियम टू लो फ्लेम पे भून लेंगे। तो इसे दो तीन मिनट ही हम भूनेंगे ताकि इसके अंदर जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए और ये जो हमारे मसाले हैं एकदम ड्राई हो जाए। तो सारे मसालों को मैंने अच्छे से भून लिया है और अब इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। मसाले थोड़े से ठंडे हो जाए पाँच दस मिनट के बाद फिर उसे हमें ग्राइंड कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने एक जार ले लिया है और इसके अंदर सारे मसालों को डाल दिया है और अब इसे मैं ग्राइंड कर लूँगी। यहाँ पे हमें एकदम फाइन पाउडर नहीं चाहिए, हमें मसालों को थोड़ा सा दरदरा ही पीसना है। तो ये देखिए मसालों को मैंने पीस लिया है। तो इस तरह इसे हम थोड़ा सा दरदरा ही रखेंगे। और अब फिर से मैंने वही कढ़ाई ले ली है, उसके अंदर मैंने ऐड किया है एक चम्मच नमक, तीन चम्मच आमचूर पाउडर और ये मसाला जो हमने अभी रेडी किया है वो सारा मसाला हम ले लेंगे। और अब यहाँ पे मैंने ले लिया है तेल। तो आप घर में जो भी तेल खाते हो वो ले सकते हो। हम मूंगफली का तेल खाते हैं तो मैंने यहाँ पे मूंगफली का तेल ले लिया है। यहाँ पे मैंने तकरीबन थ्री फोर्थ कप जितना तेल लिया है। अगर आप चाहो तो एक कप भी ले सकते हो। और अब इसे गर्म कर लेना है। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए फिर गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और तेल को छोड़ देंगे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। तेल थोड़ा सा ठंडा हो जाए फिर ये मसाले के अंदर तेल को ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तेल को गर्मा गर्म ऐड नहीं करेंगे वरना हमारे सारे मसाले जल जाएंगे। और अब इसके अंदर मैंने ले लिया है नींबू का रस। तो यहाँ पे मैंने चार चम्मच जितना नींबू का रस लिया है। और अब इसके अंदर ऐड कर देंगे मिर्च। मिर्च को हमने पहले से ही हल्दी और नमक में कोट करके रखा था तो मिर्च हमारी थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है। और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये लीजिए हमारा मिर्च का अचार एकदम रेडी है। और अब इसे हम इस तरह के एयर टाइट जार में भर लेंगे।
इस जार को मैंने थोड़ी देर धूप में रख दिया था। अगर आपके वहाँ धूप नहीं आ रही है तो अगर आपके पास माइक्रोवेव है तो माइक्रोवेव में 15 से 20 सेकेंड इसे गर्म कर लीजिए। ऐसा करने से ये जो हमारा जार है एकदम ड्राई हो जाएगा और ये जो हमारा अचार है लंबे समय तक एकदम फ्रेश रहेगा। ओके, तो रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।